नमस्कार दोस्तों, Home Science Academy में आपका स्वागत करती हूँ। आज आपके लिए food and Nutrition में सीरीज 18 लेकर के आया हूँ, food Nutrition, जिसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, कह सकते हैं जो आपके एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन हैं, चाहे आप टीजीटी दें, पीजीटी दें या नेट दें, किसी भी क्वेश्चन से आपसे ये क्वेश्चन इसमें से अवश्य पूछे जाते हैं। वैसे मैं वैसे ही क्वेश्चन ले आती हूँ जो ऑल पर्पज हो, यानी जो हर एग्जाम के लिए आपके काम में लाए। तो अब चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने पर करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप पहले लाइक बटन दबा दीजिएगा और जो आपके जो फ्रेंड सर्किल में हैं उनको आप शेयर करिए, जिससे इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें और इससे लाभ ले सकें। क्योंकि एक ऐसा चैनल है जिसमें आपको हर तरीके से, यानी चाहे TGT, PGT, NET, triple S B, जितने भी एग्जाम होते हैं उनसे संबंधित तैयारी ये कराता है। तो अब चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। पहला क्वेश्चन है जो आपके द्वारा बताया गया क्वेश्चन है कि correct the sequence of vitamin A deficiency. Vitamin A की कमी से जो रोग होते हैं, सबसे पहले क्या होते हैं, उसके बाद क्या होते हैं, उसके बाद क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको इसमें दिया गया है। देखिए इसमें night blindness, corneal xerosis, white out spot, conjunctiva xerosis, keratomalacia और कॉर्नियल अल्सरेशन। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जो सबसे पहले क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस। नाइट ब्लाइंडनेस जिसको हम हिंदी में बोलते हैं रतौंधी हो जाना। तो रतौंधी में क्या होता है, डिम विजन, यानी कम दिखाई पड़ता है, अंधेरे में कम दिखाई पड़ता है, कम रोशनी में कम दिखाई पड़ता है। देखिए आंखों में जो दो चीजें पाई जाती हैं, रॉड्स और कोन्स, ये प्रोटीन के बने होते हैं। ये जो रॉड्स होता है ये अंधेरे में दिखने के लिए काम आता है और जो कोन्स होता है ये उजाले में देखने के काम आता है। तो जब हमें विटामिन ए की कमी हो जाती है तो हमें कम रोशनी में या अंधेरे में दिखने में असक्षम हो जाते हैं, यानी दिखाई नहीं पड़ता है। तो ये होता है नाइट ब्लाइंडनेस। दूसरा आता है इसमें कंजक्टाइवा जीरोसिस। क्या होता है, कंजक्टाइवा जीरोसिस। इसमें क्या होता है, विटामिन ए की कमी से जो कंजक्टाइवा होता है वो सूख कर क्या हो जाती है, मोटी हो जाती है और इसमें झुर्रियाँ झुर्रियाँ पड़ जाती हैं और कभी-कभी क्या होता है इसमें घाव भी हो जाते हैं। इससे हमारी जो आंखों की जो श्लेष्मिक झिल्ली होती है वो ठीक प्रकार से काम नहीं कर पाती है, जिससे कभी-कभी क्या होता है कि जो आंखें होती है उसमें खुजली सी मचने लगती है और आंखों में दर्द भी रहने लगता है, और जिससे ये नेक्स्ट स्टेप की तरफ, यदि जब इस, इस स्टेप पर इलाज नहीं किया जाता है तो नेक्स्ट स्टेप की तरफ वो पहुंच जाता है। तो पहला हमने आपको बताया नाइट ब्लाइंडनेस, दूसरा कंजक्टाइवा जीरोसिस और तीसरा आता है बाइटॉट स्पॉट। देखिए बाइटॉट स्पॉट में क्या होता है, इसमें ट्रायंगुलर शेप हो जाते हैं। ये ध्यान रखना, क्या होता है, ट्रायंगुलर शेप हो जाते हैं। ट्रायंगुलम का मतलब कि जो आंखें होते हैं, आंख में धब्बे जैसे होते हैं, धब्बे जैसे पड़ने लगते हैं और ये ट्रायंगुलर शेप में बन जाते हैं।
और इसमें छोटे छोटे दाने भी पड़ने लगते हैं। जो हमारा आँख होती है, आँख में कह सकते हैं जो वाइट और स्पॉट है, ये आंखों के जो वाइट वाले पार्ट होते हैं वहां पर धब्बे जैसे इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में दिखाई पड़ते हैं और इसमें छोटे छोटे दाने भी जैसे दिखाई पड़ने लगते हैं। किसमें? वाइट और स्पॉट में। और इसमें क्या होता है, जो हमारी पलकें होती हैं वो भी चिपकने लगती हैं। तो ये चीजें होती हैं। अब देखिए दूसरा है कंजक्ट, इसमें नेक्स्ट हमारा आता है, दूसरा है कॉर्नियल जीरोसिस। क्या है? कॉर्नियल जीरोसिस। देखिए कॉर्नियल जीरोसिस में क्या होता है कि जो कॉर्निया होती हैं वो क्या होती है, सूखने लगती हैं, यानी रफ जैसा हो जाता है, पेबली पेबली जैसा कह सकते हैं, जैसे पत्थर जैसी संरचना दिखाई पड़ने लगती है। और ये जो है इसकी जो चमक होती है, अपीयरेंस लस्चर का मतलब, अपीयरेंस लस्चर का मतलब होता है कि जो चमक होती है वो जो है इसकी चमक खत्म होने लगती है। और एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या होता है कि जो आंखों की जो आंसू होते हैं वो आंसू निकलना बंद हो जाते हैं, यानी सूखने लगते हैं। यानी जब हमारी आंखें सूखने लगेंगी तो आंसू कहाँ से निकलेंगे, तो कॉर्नियल जीरोसिस में जो आंसू होते हैं वो निकलना बंद हो जाते हैं। किस स्टेज में? कॉर्नियल जीरोसिस में। तो पहला नाइट ब्लाइंडनेस, दूसरा आता है कंजक्टिवा जीरोसिस, तीसरा आता है वाइट आउट स्पॉट, उसके बाद आता है कॉर्नियल जीरोसिस। पहले कंजक्टिवा आता है जीरोसिस, तब कॉर्नियल जीरोसिस होता है। ये बातें आप याद रखना। नेक्स्ट आता है कॉर्नियल अल्सरेशन। अल्सर का मतलब होता है कॉर्निया में घाव हो जाना। क्या बोलते हैं? कॉर्नियल अल्सरेशन का मतलब कॉर्निया में जो होता है वो कॉर्निया क्या होता है, उसमें घाव हो जाता है। इसमें क्या होता है, कॉर्न हैज अल्सरेटेड, इसमें घाव घाव हो जाता है और मेल्ट अवे क्या होते हैं वो मेल्ट ऐसे यानी जो कॉर्निया होती है जैसे बाहर जैसा निकलने लगती है और ये मोर फ्लफी यानी फ्लफी जैसा इस तरह से आ जाती है, जैसे कह सकते हैं बहुत फूली फूली से होने लगती हैं। तो ये कॉर्नियल अल्सरेसिस में यानी जब कॉर्निया में घाव हो जाता है तो वो मेल्ट होना शुरू कर देती हैं और वो फ्लफी जैसा आकार लेने लगती हैं। और इस स्टेज में भी यदि इसका इलाज नहीं किया जाता है तो किराटोमलेशिया यानी आंख की पूरी पूरी रोशनी क्या होती है, खत्म हो जाती है, व्यक्ति अंधा हो जाता है, उसको दिखाई नहीं पड़ता है और कभी-कभी ऐसी भी कंडीशन आ जाती है व्यक्ति की कुछ समय के बाद मृत्यु भी हो जाती है। तो द कॉर्न इज मेल्टेड यानी जो जो कॉर्निया होता है यहाँ तो शुरू होती है, यहाँ तक पूरा क्या होता है पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी होती हैं और यहाँ पे जो कॉर्निया होती है वो अपारदर्शक हो जाती हैं। देखिए पारदर्शक होती है हमारा आंखें, तो ये क्या होती है अपारदर्शक, कोई चीज देख नहीं सकते हैं। तो ये स्टेज होती है, ये अब याद रखना। पहला क्या है नाइट ब्लाइंडनेस, दूसरा है कंजक्टिवा जीरोसिस, तीसरा है वाइट आउट स्पॉट, चौथा कॉर्नियल जीरोसिस, उसके बाद लास्ट में कॉर्नियल अल्सरेशन और सब सबसे लास्ट में आता है किराटोमलेशिया। तो ये स्टेप है, प्लीज आप एक बार याद कर लेंगे, दो बार देखेंगे, एक दो बार तो आपको चीजें अच्छे से याद हो जाएंगी।
ये भी याद रखना, यक्स यानी नाइट ब्लाइंडनेस होता है। और दूसरा यानी फोर्थ आपका आता है यक्स फर्स्ट वन, यानी दूसरे स्टेप में यक्स फर्स्ट वन, इस तरह याद करना। तीसरे स्टेप पे आता है यक्स फर्स्ट बी, यानी फर्स्ट वन हुआ फिर फर्स्ट बी। उसके बाद आता है यक्स टू, यानी यहाँ बी तक खत्म हुआ, फिर नेक्स्ट शुरू हुआ यानी एक्स वन था, अब यहाँ पर क्या शुरू हुआ कॉर्नियल जीरोसिस में यक्स टू, उसके बाद यक्स थ्री ए और फिर यक्स थ्री बी, ये इसके स्टेप होते हैं। अब आते हैं कुछ फैक्ट्स पॉइंट हमने यहाँ पर लिखा है, इस बात पर भी आप ध्यान दीजिएगा कि vitamin A occurs only in food of animals origin. देखिए जो विटामिन ए होता है इसके मुख्य रूप से ओरिजिन किसकी, कहाँ से होता है, एनिमल से होता है। किससे, एनिमल से मुख्य रूप से पाया जाता है। लेकिन activist, activist is also possessed by carotenoids. देखिए जो प्लांट होता है, प्लांट भी पाया जाता है किसके रूप में, कैरोटेनॉइड्स के रूप में पाया जाता है। क्या पाया जाता है प्लांट में, वैसे इसका ओरिजिन कहाँ से, एनिमल से है, लेकिन और ये प्लांट में पाया जाता है कैरोटेनॉइड्स के रूप में, और इसी कैरोटेनॉइड्स को हम क्या बोलते हैं, प्रोविटामिन ए। तो आप याद रखना प्रोविटामिन कैरोटेनॉइड्स को कहते हैं। कैरोटेनॉइड्स जो होता है वो विटामिन ए प्लांट्स में पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका select the methods of vitamin A deficiency. देखिए विटामिन ए की जो कमी होती है उसको चेक करने के लिए इसमें से कौन सा जो है मेथड है, कौन सा टेस्ट इसमें लगाते हैं, तो इसमें दो होते हैं, बोथ यानी दोनों आएंगे, डार्क एडाप्शन टेस्ट और serum vitamin A content. Dark adaptation का मतलब उसको अंधेरे में ले जाते हैं, उसके बाद दिखाते हैं, पहले उसको दिखाई पड़ रहा है कि नहीं अंधेरे में, उस पर ज़्यादा जोर तो नहीं पड़ रहा क्या है, मतलब उसको कह सकते हैं पहले से पहले क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, अंधेरे में दिखाई नहीं पड़ता है, कम रोशनी में दिखाई नहीं पड़ता है, इसीलिए जो टेस्ट लेते हैं डार्क एडाप्शन टेस्ट लेते हैं। उसके बाद जो सीरम होता है उस सीरम से भी विटामिन ए के कंटेंट की मात्रा जानी जा सकती है कि विटामिन ए की कमी शरीर में है कि नहीं है। तो इसमें जो ऑप्शन होगा वो सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, vitamin match the point first to point second. ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपके विटामिन डी से अवश्य ही पूछे जाते हैं, चाहे जो भी एग्जाम हो आपके। तो देखिए आपका है vitamin D, vitamin D two, vitamin D, vitamin D three. मैंने इसको मैच करने के लिए कहा था जिससे आपको ये चीजें याद हो जाए। अब देखिए सबसे पहले विटामिन डी, डी टू। अब देखिए विटामिन डी टू को एर्गो, एर्गोस्टेरॉल के नाम से जाना जाता है और इसी को प्रोविटामिन डी के नाम से भी जानते हैं। याद रखना प्रोविटामिन डी और एर्गोस्टेरॉल के नाम से जाना जाता है किसको, विटामिन डी टू को। और विटामिन डी टू जो होता है वो प्लांट्स में पाया जाता है। अब देखिए विटामिन डी, अब देखिए विटामिन डी को और किस नाम से जानते हैं, नोन एज देखिए यहाँ पर है विटामिन जो डी है वो एंटी रिकेटिक सब्सटेंस होता है, यानी रिकेट को दूर करने के लिए, रिकेट्स जो रोग होता है उसको दूर करने के लिए जो होता है विटामिन डी होता है, तो इसको नाम से जानते हैं एंटी रिकेटिक सब्सटेंस के नाम से जानते हैं। और तीसरा आता है vitamin D three, most important vitamin D three. इसमें क्या होता है, नोन एज सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल। इसको विटामिन डी थ्री जो होता है सेवन डी हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल के नाम से जाना जाता है और ये फिश के ऑयल में पाया जाता है, यानी जो मछली होती है, मछली के जो तेल होते हैं उसमें विटामिन डी थ्री पाया जाता है। और ये भी याद रखना, हम लोगों में भी विटामिन डी थ्री जो है हमारी त्वचा में पाया जाता है, सेवन डी हाइड्रोकोलेस्ट्रॉल जिसे कहते हैं। और ये जो हमारे सूरज की रोशनी हमारे शरीर में पड़ती है तो विटामिन डी के रूप में परिवर्तित हो जाता है। ये बात आप याद रखना, विटामिन डी थ्री है वो। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है choose the vitamin D deficiency disease. अब देखिए यहाँ पर है choose the vitamin D deficiency disease, rickets, rosary, kyphosis, scoliosis, calcification of vitamin C और ऑस्टियोमलेशिया। अब देखिए यहाँ पर है जो इसमें विटामिन डी की कमी से रिकेट्स, रोजरी हो जाता है, यानी जो चेस्ट होते हैं चेस्ट के आकार में परिवर्तन होने लगता है। और काइफोसिस क्या होता है, जिसको कुबड़ निकलना कहते हैं, और स्कोलियोसिस क्या होता है, यानी जो रीढ़ की हड्डी होती है जैसे टेढ़ी जैसी, यानी एक तरफ झुकने लगती है, तो ये विटामिन डी की कमी से होता है, काइफोसिस, स्कोलियोसिस। और नेक्स्ट ऑस्टियोमलेशिया या ऑस्टियोपोरोसिस, ये सारी चीजें किसकी विटामिन डी की कमी से होता है। लेकिन कैल्सिफिकेशन ऑफ विटामिन सी ये इसमें नहीं आता है, ये पॉजिटिव चीजों की बात कर रहा है, नेगेटिव चीजों की बात नहीं कर रहा है। वैसे इसमें विटामिन डी की कमी से इसमें ऐसा ही ऑप्शन ये नहीं आएगा। तो रिकेट्स, रोजरी, काइफोसिस या स्क्लेरोसिस और ऑस्टियोमलेशिया, तो ये इसके ये ऑप्शन हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, factor responsible for browning of cut fruits. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है और ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे आए भी हैं और मैं आज यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको डिटेल करूंगी, कभी आप भूलोगे नहीं, प्लीज आप इसको अच्छे से देखिएगा, सुनिएगा। देखिए इसमें कौन से मतलब कि फैक्टर्स होते हैं जब हम फलों को काटते हैं तो ब्राउन कलर का हो जाता है, क्या कारण है, कौन कौन से कारण है जिससे ये हो जाते हैं। देखिए यहाँ पर oxygen, phenolic compound, enzymes, optimum pH, pH जिसको हम और जिसको पीपीओ बोलते हैं, पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज, यानी अब इसमें जो पीएच होता है वो चार से सेवन होना चाहिए, इससे यदि अधिक होता है तो जान लीजिए वो ब्राउन के लिए जिम्मेदार होता है। अब देखिए मैं सारी चीजों को एक एक बारी बारी से बताएंगे। इसमें जो ऑप्शन जाएगा वो चार हो जाएगा, याद रखना, इसका जो ऑप्शन होगा वो चार होगा। सबसे पहले ऑक्सीजन पे आते हैं। अब देखिए ऑक्सीजन इन द एयर, यानी जब हम क्या होता है हमारे वातावरण में क्या पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। और जब हम फलों को काटते हैं तो क्या होता है, वो ऑक्सीजन से जब आ, मतलब वो ऑक्सीजन से क्रिया हो जाती है, यानी ऑक्सीडेशन की क्रिया हो जाती है। और जब ऑक्सीजन उस जब फलों को काटते हैं उसमें मिल जाता है तो क्या कर देता है उसको, उसको ब्राउन कर देता है। क्या कर देता है उसको, ब्राउन कर देता है। यानी वायुमंडल में जो ऑक्सीजन पाया जाता है, जो फल को काटते हैं उससे उसका रिएक्शन हो जाता है और इसे वो बोलते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन, और इसी की वजह से जो फल होता है वो ब्राउन हो जाता है। दूसरा कारण क्या है? फिनोलिक कंपाउंड। अब देखिए फिनोलिक क्या होता है। फिनोलिक क्या होता है? ये एक प्रकार का क्या होता है, फिनोलिक एंड एंजाइम फिनोलेज। देखिए जो फिनॉल्स होता है और एंजाइम फिनोलेज, यानी देखो चाहे उसमें एंजाइम फिनोलेज के रूप में लिखा गया हो या फिनॉल्स लिखा हो, यहाँ पे आपका फिनोलिक लिखा गया है। क्या लिखा है यहाँ पर? फिनोलिक लिखा गया है। अब देखिए यहाँ पर है या फिनॉल्स हो या एंजाइम फिनोलेज हो, आर फाउंड इन सेल्स, यानी जो एप्पल होता है, एप्पल्स की जो सेल पाई जाती हैं उसमें हमारे एंजाइम के रूप में फिनोलेज या फिनॉल्स पाए जाते हैं। अब ये जो फिनोलेज होता है चेंज होता है किसमें? Change the phenols into melanin, यानी जो फिनोलेज एंजाइम है वो चेंज होता है फिनॉल्स में, फिर वो चेंज होता है मेलानिन में, और यही मेलानिन क्या करता है, उस जो कटे हुआ food होता है उसको ब्राउन कलर करने के लिए जिम्मेदार होता है। क्या होता है ये? कलर करने के लिए जिम्मेदार होता है। तो याद रखना फिनॉल्स या फिनॉल फिनोलेज एंजाइम ये जो होते हैं ये हमारी जो एप्पल होता है उसके सेल्स में पाए जाते हैं। जब ये फिनोलेज चेंज होता है किसमें? फिनोल्स में, तब उससे मेलानिन में बदल जाता है और मेलानिन ही होता है जो food को ब्राउन में बदल देता है। तीसरा एंजाइम कारण है। अब देखिए एंजाइम क्या है। एंजाइम क्या एक प्रकार की प्रोटीन होती है, आपको पता ही है, क्योंकि जो एंजाइम होता है वो प्रोटीन से बनता है। Which can speed up chemical reaction, यानी जब एंजाइम होता है ये होता है जो इसमें प्रोटीन पाया जाता है, इसमें बहुत ही तेज गति से, क्या है, बहुत ही तेज गति से इसमें केमिकल रिएक्शन होते हैं और बायोलॉजिकल रिएक्शन होते हैं, यानी केमिकल रिएक्शन होते हैं, एक्ट एज बायोलॉजिकल कैटलिस्ट, और बायोलॉजिकल रूप में कैटलिस्ट यानी एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करते हैं, जिसके कारण से जो food होता है, यानी जो कच्चा food होता है पकने लगता है और इतना पक जाता है, कभी कभी बहुत ही ज़्यादा पक जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपका है कि पकों के मतलब कि जो फल होते हैं, फलों के पकने के क्या कारण है, किस लिए? तो एंजाइम रिएक्शन के कारण जो है जो हमारे फल होते हैं वो पकते हैं और कभी कभी ओवर रिपन हो जाता है, नहीं और कभी कभी बहुत ज़्यादा पक जाते हैं। विच गिव्स द ब्राउन, जिससे वो क्या कर देते हैं, ब्राउन कलर दे देते हैं। तो बात याद रखना कि जो एंजाइम होते हैं ये प्रोटीन के रूप में पाए जाते हैं और ये जो होते हैं केमिकल इसमें रिएक्शन होता है और ये बायोलॉजिकल कैटलिस्ट के रूप में काम करते हैं और इसी की वजह से जो फल होता है बहुत ज़्यादा पक जाता है और कभी-कभी मतलब पकता भी है, बहुत ज़्यादा पक जाए, दोनों ही कारण एंजाइम के ही कारण होता है। और यदि हम फल को काटते हैं, यानी जो हमारा फ्रेश food है वो पका नहीं है, जैसे हमारा सेब हुआ या और भी चीज़, कोई चीज़ हम काटते हैं, फ्रेश फ्रूट को हम काटते हैं, वेजिटेबल्स को काटते हैं, तो एंजाइम ट्रैप्ड, जो एंजाइम होते हैं वो फंस जाते हैं।
In their tissues, यानी जो एंजाइम होते हैं उनके टिश्यूज यानी जो ऊतक पाए जाते हैं फलों के, उसी में फंसे रहते हैं। जब इनको हम काटते हैं तो जानिए पहले कि जो सेल में जो टिश्यूज होता है, टिश्यूज में ही एंजाइम फंसे रहते हैं फ्रेश फ्रूट या वेजिटेबल्स में। लेकिन जब इनको हम काटते हैं तब इन्हें ब्रेकडाउन की क्रिया शुरू हो जाती है। क्या शुरू हो जाती है? बिगन्स द ब्रेकडाउन की क्रिया शुरू हो जाती है। तो एंजाइम कम्स इनटू कॉन्टैक्ट, और जब एंजाइम होते हैं वो कॉन्टैक्ट हो जाते हैं किससे? ऑक्सीजन से। जो एंजाइम है किससे कांटेक्ट हो गए? ऑक्सीजन से। कहाँ पर? एयर में। तो जिसके कारण से जो फ्रूट होता है वो ब्राउन हो जाता है। तो यानी कहने का मतलब जो फ्रेश फ्रूट होता है उसमें जो आ, आ, वो एंजाइम पाए जाते हैं, जब वो ऑक्सीजन से उनका संपर्क होता है तो उसी की वजह से जो है वो फ्रूट का कलर ब्राउन हो जाता है। तो ये जाने रहिए इसके जो रीजन है वो चारों रीजन है, क्या क्या है? ऑक्सीजन, फिनोलिक कंपाउंड, एंजाइम और ऑप्टिमम पीएच। और जो पीएच मान मुख्य रूप से फोर टू सेवन होता है, यानी अम्लीय होता है, इक्वल सेवन तक होता है, लेकिन सेवन के बाद होता है तो वो चीज़ क्या हो जाती है? क्षारीय हो जाती है। तो इतना ऑप्टिमम होना चाहिए। तो ये इसके क्या हुए? क्वेश्चन का आंसर हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जर्मिनेशन इनहेंस फॉलोइंग न्यूट्रिएंट्स, यानी जब हम अंकुरण करते हैं अनाजों का तो उससे क्या क्या न्यूट्रिएंट्स की बढ़ोतरी हो जाती है। तो देखिए यहाँ पर हमें जो लगा, आप इसका आंसर हमें बताइएगा जरूर। हमें जो मिला है वो विटामिन बी और विटामिन सी की मात्रा बढ़ जाती है, यानी विटामिन बी और विटामिन सी की, और प्रोटीन और जो कार्बोहाइड्रेट होता है इनकी जो पाचनशीलता होती है वो बढ़ती है। प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की पाचनशीलता बढ़ती है, और जबकि विटामिन बी और विटामिन सी की मा की मतलब कि उसमें न्यूट्रिएंट्स के रूप में बढ़ते हैं। तो इसमें जो ऑप्शन होगा ए और बी होगा, लेकिन यदि आपको गलत लग रहा होगा प्लीज मुझे इसका आंसर अवश्य बताइएगा, क्योंकि आपके नेट में आए हुए क्वेश्चन है। तो मुझे इसका आंसर सही से मिला नहीं, तो मैं नेट पे इसको सर्च करके ये मैंने ढूंढा है। लेकिन यदि आपको गलत लग रहा होगा या आपको आंसर इसका सही मिला होगा, आप इसका क्वेश्चन का आंसर तो हमें कमेंट में इसको बताइएगा। अब देखिए नेक्स्ट है हमारा aetiological factors for peptic ulcer. Peptic ulcer जो होता है, आप देखिए पेप्टिक अल्सर क्या होता है, ये जो घाव हो जाना जिसको बोलते हैं, जो श्लेष्मी हमारी आ, कह सकते हैं जो हमारे स्टमक होता है उसमें पाए जाने वाला जो श्लेष्मिक झिल्ली होती है उसमें घाव हो जाना ही क्या कहलाता है, पेप्टिक अल्सर कहलाता है। अब इसके पीछे क्या कारण होता है, तो इसके जो पीछे कारण है हेलिकोबैक्टर पाइलोरिक इन्फेक्शन, यानी जो कह सकते हैं संरक्षित करने वाले हैं, जो सुरक्षा प्रदान करने वाले पाइलोरिक इन्फेक्शन है, यानी हेलिकोबैक्टर पाइलोरिक इन्फेक्शन, ये पहला कारण है। दूसरा है ईटिंग हैबिट्स, यानी हमारी गलत आदतें जैसे धूम्रपान करना, शराब का ज़्यादा सेवन करना, ये इसके कारण होते हैं। पांचवा है हेरिडिटी फैक्टर्स, यानी वंशानुक्रम यदि किसी को हुआ रहता है तो उससे भी संभावना हो जाती है। तो इसके मुख्य रूप से तीन रीजन है। हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल इसका रीजन नहीं है, लैक ऑफ एक्सरसाइज का रीजन नहीं, क्योंकि हमारी जब हम लगातार किसी मिर्च मसाले का सेवन करते हैं, व्यर्थ ऐसी चीज़ों का सेवन करते हैं जो हमारे लिए उपयुक्त नहीं है, जैसे तंबाकू, शराब। इससे क्या होता है, जो श्लेष्मिक झिल्ली होती है धीरे धीरे क्या होती है, वो खराब होने लगती है, उस पर घाव बनने लगते हैं, जिससे भोजन का पाचन नहीं कर पाती है। तो ये इसका पेप्टिक अल्सर इसी को ही कहते हैं। तो इसका ऑप्शन जाएगा पहला, दूसरा और पांचवा। और एक चीज़ में याद रखना, इसमें जो आहार देते हैं प्रोटीन, वसा और जो है इसमें आयरन, प्रोटीन वसा की मात्रा इसमें सबसे ज़्यादा देते हैं, आयरन भी देते हैं इसमें, विटामिन भी देते हैं, लेकिन जो रेशेदार युक्त जो कार्बोहाइड्रेट होता है इनको नहीं देते हैं, क्योंकि रेशेदार से इस पर ज़्यादा दबाव पड़ता है, कह सकते जोर पड़ता है, क्योंकि ये साफ करने का काम करती हैं, तो इसीलिए रेशेदार युक्त चीज़ों को इसमें नहीं देते हैं। तो इसका ये मैंने एक साथ दो आंसर का दे दिया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following reagents can be use for removing brown stains left after the use of potassium permanganate. यानी हम पोटेशियम परमैंगनेट किसी धब्बे पर लगाते हैं तो किसके लिए, फॉर रिमूविंग ब्राउन, यानी ब्राउन स्टेन्स को मिटाने के लिए। तो उसमें क्या चीज़ को लगाएंगे, क्या चीज़ उसे शुरू कर मतलब ख़त्म करेंगे, विच ऑफ फॉलोइंग रिएजेंट्स, इसमें कौन सा रिएजेंट्स यूज करेंगे फॉर रिमूविंग ब्राउन स्टेन्स, यानी भूरे कलर के जो धब्बे हैं उसको छुड़ाने के लिए, कब, जब हम पोटेशियम परमैंगनेट का यूज कर लेंगे उसके बाद। तो इसमें दो चीज़ें हैं, साल्ट ऑफ लेमन और उसके बाद आता है ऑक्जेलिक एसिड। क्या है, सॉल्ट ऑफ लेमन और ऑक्जेलिक एसिड। तो इसके ये ऑप्शन होंगे। लास्ट क्वेश्चन आपका है, लास्ट क्वेश्चन है arrange the process of cheese making in the proper sequence. अब देखिए जो चीज़ बनता है इसके प्रॉपर सीक्वेंस आपको बताना है, तो ये इसका आंसर होगा। पहला पेस्चराइजेशन करते हैं, यानी इससे पहले दूध को पकाया जाता है, पकाने के बाद उसको कर्ड फॉर्मेशन में करते हैं, फिर उसके बाद उसको चेडर के रूप में रखते हैं, फिर उसके बाद उसमें कहते हैं मिलिंग, यानी उसको मिलिंग करते हैं या साल्टिंग करने का काम करते हैं, और उसके बाद मोल्डिंग यानी उसको एक सांचे में ढालते हैं, और लास्ट में रिपनिंग करने का काम करते हैं। तो पहला क्या हुआ, पेस्चराइजेशन, दूसरा है चेडर, सॉरी दूसरा है कर्ड फॉर्मेशन, तीसरा है चेडर, और उसके बाद आता है मिलिंग साल्टिंग, उसके बाद आता है मोल्डिंग, और लास्ट में हमारा रिपनिंग आता है। तो ये हमारी वीडियो है। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करिए, और पहली वीडियो मेरी देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी, जो भी आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हो टीचिंग संबंधी उसके लिए। तो मेरी वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।